में करती उनको पूरे चलिए देरना करते हैं एसी इंट्रस्टिंग वीडियो को स्टार्ट करते हैं तू सब जान दाएं मैं छट नी सकती तेनू तेरी आद ने उंगलाते हैं रोज न चौन है मैंनू अगले जनम विच अल्ला एसा खेल रचा के पेजे मैंने तू बढ़ा के पेजे तेनू मैं बढ़ा के पेजे रेहान एक पॉपुलर टीवी एक्टर, मोडल, सोसल मीडिया इंफ्लिंजर है तो चलिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में एक बात बताईए कि किस-किस को पता था कि रेहान एक टीवी एक्टर है आपने किस टीवी सीरियल में इने देखा था तो चलिए आप लोग कमेंट करिए तब तक मैं आगे आपको रेहान रोय के बारे में बताता हूँ रेहान रोय का असली नाम अभीजीत रोय है और सब लोग इने प्यार से पपू अप्पू कहकर बुलाते हैं इनकी फैमिली में मम्मी पापा और इनकी एक छोटी सिस्टर है रेहान एक बहुत ज़्यादा गरी फैमिली से बिलोग करते हैं जिसकी वज़े से इनको टैंथ के बाद पढ़ाई छोड़नी पड़ी और ये छोटे मोटे काम करने लगे रेहान भले ही गर की इस्तिति के कारण छोटे मोटे काम कर रहे थे लेकिन वो टीवी एक्टर बनने का सपना हमेशा से देखते रहते थे और ये बात वो अपनी मम्मी को भी बताया करते थे लेकिन उनको कोई भी रास्ता नहीं दिख रहा था लेकिन जब ये 17 साल के थे तो कोलकत्ता में जी टीवी बेंगोली चैनल के लिए मेगा इस्टार के लिए ओडिसन हो रहा था तब इन्होंने अपनी मम्मी से कहा कि क्या मैं ओडिसन दे दू तो इनकी मम्मी ने कहा कि ये सब हम गरीब लोगों के लिए नहीं बने है और जब ये बात उन्होंने अपनी मम्मी को बता है तो उनकी मम्मी बहुत ज़दा कुस हुई तब से इनके एक्टिंग के रास्ते खुल गए इसके बाद इन्होंने एक्टिंग सीखना स्टार्ट कर दिया 2010 से इन्हें एक बंगोली सीरियल मिला और बंगोली सीरियल से इन्होंने अपना debut स्टार्ट किया इसका नाम था आदोबोदो सुंदरी इसके बाद इन्हें बंगोली में ही एक फिल्म मिली आमानुस इसके बाद इन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा उसके बाद सजदा तेरे प्यार में, सावधान इंडिया, एमोशनल अत्याचार, प्यार करदा इन गुमरा, एंड ओफ इनोसेंस, फीरे फायर्स, मीरा नागारजुन, थपकी तेरे प्यार की, एक विवा ऐसा भी, अगनी फेरा, गुड़न तुमसे ना हो पाएगा, करुन सं बहु बैगम जैसे नाजाने कितने सीरियल किये, लेकिन इनको असली फेचान गुड़न तुमसे ना हो पाएगा के किरदार पूर्व सिंग से मिली, और इनोंने विकरम भट की डायरेट की हुई तंत्रा वेब स्रीज में काम भी किया, इससे साब पता चलता है कि रेहान रो आई जानते हैं रेहान और मुसकान सर्मा के रिष्टे के बारे में और ये भी जानेंगी कि रेहान मुसकान के रिष्टे की सुरुआत कैसे हुई तो रेहान और मुसकान की मुलाकात एक में आगचवल फ्रेंड के तुरुआ हुई, वो भी वीडियो बनाने के लिए लेकिन रेहां जो मुसकान से मिले तो बähुत ज़्यादा इनोसेंट और सची लगी और उन दोनों में बाचित हुई और पहली ही मुलाकात में बहुत ज़्यादा दोस्ती हो गई और इंट्रेस्टिंग की बात ये है कि मुसकान और रेहान की जोड़ी आप लोगों ने बहुत ज़्यदा पसंद भी इसके वज़े से इन्हें दोबारा मिलना पड़ा और वीडियो बनाना पड़ा दोनों साथ में वीडियो बनाने लगे और इनकी वीडियो वाइरल होने लगी इनकी केमिस्ट्री लोगों को बहुत ज़्यदा पसंद आने लगी रेहान को मुसकान बहुत ज़्यदा पसंद है उन्हें वे अपना स्पेसल फ्रेंड और स्पेसल मूमेन मानते हैं और वही मुसकान को भी रेहान बहुत ज़्यादा पसंद है लेकिन रेहान क्या कहते है मुसकान के बारे में आप ये जानिए इनकी इन बातों से ये साफ पता चलता है कि रेहान के मन में मुसकान के लिए स्पेसल फिलिंग है लेकिन वो एजा फ्रेंड है उनके और मुसकान के बीच कोई लव वाली फिलिंग नहीं है वो मुसकान को बहुत ज़्यादा मानते हैं लेकिन एजा फ्रेंड और रही बात रे रेहान के बीच में ऐसा कुछ भी नहीं है वो सिर्फ और सिर्फ एक फ्रेंड है अगर आप चाहते हैं कि रेहान और मुस्कान एक दूसरे को डेट करें और रिलेशनसिप में आएं तो इस वीडियो को कर दीजिगा एक लाइक और हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करकर ये बता आप मुस्कान सर्मा की बायोग्राफी देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताएगा तो चले अगर आपने यहां तक वीडियो को देख लिया है तो ऐसी अमेजिंग और रियल वीडियो के लिए हमारे चैनल को कर लिजिगा सब्सक्राइब हमारी वीडियो पहुँचे आपके पास सबसे पहले उसके लिए बेल आइकन पे उल पे क्लिक कर लीजेगा बाबाई मिलते है नेस्ट वीडियो में